Hello friends, नमस्कार। मेरा नाम संजय है और Indian reaction में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम आ, पाकिस्तानी मीडिया में आ, जो डिबेट चल रही है, जैसे ही इंडिया ने और विकास रेजिमेंट ने चाइना के जो सैनिक है उनको पीछे खदेड़ा और ब्लैक टॉप और हेलमेट टॉप ऐसे अहम जगहों पे कब्जा कर लिया, तो Pakistan media में बहुत जलन हो रही है क्योंकि उनके पापा है चाइना और पापा को झटका लगेगा तो आपको बेटे को दर्द होगा, तो यही हो रहा है। तो देखते हैं कितना जला है Pakistan media. तो friends, video पे जाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और video को लाइक करिए, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस करिए। तो पहले video देखते हैं friends, बाद में बातें करेंगे। Let's start.
China और इंडिया के दरमियान जो एक मरतबा फिर से कशीदगी हो गई है लद्दाख के मामले पर, दोनों ममालिक एक दूसरे के आमने सामने आ गए। मगर ये जो चाइना और भारत का मामला है, डेफिनेटली Pakistan की पॉलिटिक्स पर यह असरअंदाज होगा।
बहुत मामला संगीन हो गया है।
हम्म
वो 30 और 31 अगस्त की रात को तिब्बती दस्ते जो हैं उनके पास, जो हज़ारों की तादाद में हैं, मुमकिन है एक लाख के करीब हों।
जी।
ये गोरखा सिपाही बहुत अच्छे समझे जाते हैं, मगर हाइट पर लड़ने के लिए तिब्बती उनसे बेहतर समझे जाते हैं। वो अचानक उन्होंने हमला किया और कुछ इलाके पर कब्जा कर लिया जो बहुत अहम है, और चीन इसमें कशीदगी नहीं चाहता। उसकी काफ़ी तफसीलात हैं तो मैं बाद में अर्ज़ करता हूँ, लेकिन इंडिया तुला हुआ है इस वक्त।
चाइना और भारत हारून साहब, नतीजा क्या होगा? क्योंकि बिपिन रावत कहते हैं कि अस्करी रास्ता खुला है।
नतीजा ये है, बिपिन रावत कहते हैं अस्करी रास्ता खुला है।
खुला है।
नतीजा ये है कि ये कशीदगी हो गई परमानेंट। अमेरिका यही चाहता है, जापान भी यही चाहता है, पुरानी दुश्मनी है। ऑस्ट्रेलिया तो खैर ज़ाहिर है उनकी जेब में, वो भी यही चाहता है, उनकी मीटिंग भी बुला रहे हैं इंडिया।
हम्म ठीक है।
ठीक है, इंडिया का बजट है डिफेंस 71 बिलियन डॉलर्स,
और इनका टेन बिलियन है
ठीक ठीक है।
और अंदर जितने मसाइल हैं कश्मीर में, आसाम में, झारखंड में, कहाँ कहाँ, पंजाब में, और, और बढ़ सकता है, वो अपनी जगह पे है।
Pakistan का।
तीन महाज हैं, Pakistan का महाज है, अंदरूनी महाज है, चीन का महाज है। उनका 71 बिलियन डॉलर्स, चीन का 261
261।
बिलियन डॉलर्स। अब ये देख लें आप कितने गुना है, हुँ?
हम्म
तो तकरीबन चार गुना बजट है।
चार गुना चार गुना।
फिर ये है कि इकनॉमिक सुपर पावर बनने का ख्वाब तो गया,
हम्म
देखिए, वो जो एक हज़ार के करीब हम बात हो रही हैं रोज़ाना, हाँ, इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा लोग अगर मुब्तला हो रहे हैं कोरोना में तो इंडिया में हो रहे हैं।
कोरोना की वजह से भारत।
अम्बात भी इस वक्त जो हैं वो सबसे ज़्यादा हो रही हैं।
हम्म
इसलिए माशी तरक्की का ख्वाब तो गया। 24% इकोनॉमी श्रिंक हो गई है, 24%,
और आपके तो माइनस में गई है।
परसेंट।
और उसका मदावा करने के लिए कितना वक्त चाहिए।
हम्म
इंडियन चैनल चीख रहे थे जब Pakistan में शुरू हुआ था कि Pakistan को कोरोना ख़त्म कर देगा, लेकिन Pakistan में तो अल्लाह ने बड़ा करम किया, कुछ हुकूमत ने कोशिश की, अल्लाह ने बड़ा करम किया, लोगों ने कुछ सदका खैरात भी किया, एक दूसरे को संभाला भी, एहतियात भी की, कुछ शऊर का भी मुजाहरा किया।
अल्हम्दुलिल्लाह। हम्म
फाइनली उतना तो नहीं जितना करना चाहिए, वरना तो Pakistan में तकरीबन ख़त्म ही हो जाए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म हो गया।
मगर अल्हम्दुलिल्लाह जी।
अच्छा, अब वो जो खिफत क्या हुई कि भाई वो पहले तो उन्होंने ऐलान किया कि हमारे इलाके में वो आए ही नहीं, हमारा कोई बंदा मरा ही नहीं, मगर ज़ाहिर है दुनिया में, आज की दुनिया में हकायक छुप सकते हैं।
हम्म क्या छुपता है? कुछ भी नहीं छुप सकता।
अब वो उनके पास कार्ड क्या रह गया कि अपने आप को बहादुर साबित करें, दो कार्ड रह गए, एक हिंदुत्व का, वही आपने देखा उन्होंने दाढ़ी अपनी लंबी कर ली है, उसकी एक चोंच सी भी निकाल ली है, अपनी शक्ल सूरत भी ऐसी बना रहे हैं एक महात्मा की सी।
हम्म
एक तो ये पहलू और एक ये कि कुछ थोड़ा सा कुव्वत का तासुर दें। ज़ाहिर है फ़ौज में भी असर उसी तरह जब। अच्छा, दिलचस्प बात यह है कि चीन में कोई अखबारात में ख़ास चर्चा नहीं है, बुखार इंडिया में चढ़ता है कि ये
वो वो
इनके स्टूडियो में मक्खियाँ भी है।
हो गया, बड़ी कमाल हो गया जी, ये थोड़ा सा इलाका उन्होंने ले लिया। एग्रीमेंट ये था कि वो कोई मसले कार्रवाई नहीं करेंगे, मगर 30 और इकतीस अगस्त की रा, रात को ग्लोबल टाइम्स गालिबन अखबार है चीन का, उसने लिखा है कि वो अचानक उन्होंने हमला किया और वो जो एट फिंगर्स है ना, ये जो झील है ये सत्रह हज़ार फुट के हाइट पे है, ये ग्लेशियर है तकरीबन, तो उसकी चौथी उंगली पे उन्होंने कब्जा कर लिया, चौथी तक, अप टिल वन टू फोर।
ठीक है कि जो रात थी। हम्म ठीक है, चढ़ाई करते हुए।
अब चीन ये कह रहा है कि अमेरिका के कहने में मत चलो, ताल्लुकात ठीक रखो, हम नहीं चाहते। एग्रीमेंट्स हुए थे, 94 में भी हुआ था, एक नरसिम्हा राव के दौर में भी हुआ था और मनमोहन सिंह के दौर में भी हुआ था। 96 में चू एन लाई ने ये पेशकश की थी कि 10 किलोमीटर का एरिया बीच में खाली छोड़ दिया जिसे पीस जोन कहा जाए, लेकिन नेहरू ने ये मुस्तरद कर दी।
अच्छा,
फिर 62 के बाहर हुई और सब जानते हैं कि उसका नतीजा क्या निकला। अब अगर ये कशीदगी रहती है मुस्तकिल, ये दो तीन हफ्ते बड़े अहम हैं, इसके बाद बर्फ़बारी शुरू हो जाएगी।
इम्कानात हैं मेरे
अगर कोई जंग होनी हुई तो अब हो सकती है, इसके बाद बर्फ़बारी हो जाएगी। एक नया सियाचिन पैदा कर लिया उन्होंने। फ़र्क ये है कि सियाचिन में Pakistan के मद्दे मुकाबले हैं, Pakistan का भी कुछ बिगाड़ नहीं सके वो सियाचिन पे, अचानक बेशक कब्जा कर लिया, और नुकसान उनका हमसे कई गुना ज़्यादा है।
और यहाँ तो चार गुना बड़ी जिनकी दिफाई बजट है उनसे टक्कर लेने को बैठे।
खुदकुशी के वाक़यात होते हैं वहाँ, जो है वो एक इतनी बड़ी मईशत से उनकी मईशत को कोई ख़ास असर नहीं पहुंचेगा, वहाँ कोई इस तरह का बुखार है ही नहीं, ठीक है।
हम्म
तो Pakistan में ज़ाहिर है दबाव कम हो जाएगा। आपने देखा कि इस पे बॉर्डर पे फायरिंग कम हो गई है
जी, इस किस्म के वाक़यात बहुत कम हैं।
ज़ाहिर है कितने महाज एक वक्त में खोलेंगे, बिपिन रावत साहब जो मर्जी कहते रहें। इधर अफगानिस्तान में भी ईरान से ईरान में चीन दाखिल हो गया, ठीक है ना, वहाँ से भी पसपाई हुई। अब वो अफगानिस्तान में कोशिश कर रहे हैं, हिकमत यार ने बयान दिया है कि यहाँ एक मलेशिया वो खड़ी करने की कोशिश कर रहे हैं रुपया खर्च करके, और अशरफ गनी की हमायत कर रहे हैं।
ठीक है,
कोशिश यह है कि हिस्सा लंबा हो जाए,
जितना भी खींचा जा सकता है निकल जाए,
खींचा जाए। क्यों? ट्रंप हार जाए अगर, जिसका इम्कान मौजूद है, तो मुमकिन है दूसरी हुकूमत की पॉलिसी मुख्तलिफ हो।
इससे मुख्तलिफ
कि अमेरिका में सिर्फ एक किस्म के पागल नहीं पाए जाते, कई किस्म के पागल पाए जाते हैं। वो मुमकिन है यहाँ बरकरार रहने का फैसला करें तो ये ज़्यादा बेटर बार्गेनिंग की पोजीशन में हो, लेकिन अफगानिस्तान में जंग होगी, उससे अल्टीमेटली इंडिया को कुछ नहीं मिलेगा और Pakistan पे दबाव कम हो जाएगा।
में हो।
और ये कशीदगी अब किसी तरह कम होती नज़र नहीं आती, इसलिए कि जब ख्वाब अज़मत में कोई कौम पड़ जाती है, वो तिब्बत के लोगों को पनाह दी हुई है, उसकी फ़ौज बनाई हुई है, दलाई लामा को वहाँ रखा हुआ है, उस पर क्लेम है, अक्साई चीन पे उनका क्लेम है, क्लेम तो उनका सारी दुनिया पे है।
जी,
उधर गांधी जी कहते थे बामियान तक है इंडिया, अफगानिस्तान के बहुत से इलाकों पे कहा, बामियान का मतलब आधे अफगानिस्तान पे भी क्लेम है, चीन के भी बहुत से हिस्सों पे क्लेम है, Pakistan पे भी क्लेम है, और भी कोई मुल्क पास पड़ोस में उस पर भी, श्रीलंका वगैरह में भी वो आज़ादाना ख़ारजा पॉलिसी के उन्हें, सिक्किम और भूटान तो खैर है ही, और नेपाल फड़फड़ा रहा है उसे निजात हासिल करने के लिए।
जी, उस पर भी क्लेम।
तो ये कशीदगी मुस्तकिल रहेगी और इससे भारतीय मईशत को नुकसान पहुंचेगा। और दस करोड़ आदमी तो पहले ही वहाँ फुटपाथों पे सोते हैं, और अगर यही सूरत हाल रही तो शिकस्त रेख्त का जो मैं
लेकिन अभी आपने देखा होगा नरेंद्र मोदी साहब का एक फ़ोटोशूट भी बड़ा मंजर आम पर आया, बड़े पुरसुकून हालत में, कुछ मोरों के साथ, कुछ परिंदों के साथ।
ये वो मोर, ये कि ये मजहबी जेस्चर है, ये कल्चरल है मोरों को।
अच्छा।
अब वो अपने आप को एक तरफ तो बड़ा बहादुर साबित कर रहे हैं, और एक तरफ अपने आप को वो एक मजहबी पेशवा की तरह।
हाँ। लेकिन उस पर भारत के अपने लोगों ने बड़ी खासी तनकीद की है, बड़े आड़े हाथों लिया है।
जाहिर है वो माशरे तकसीम होता चला जाएगा ना। तकसीम एक तो मुसलमानों पे सिख नाराज़ हैं, दूसरी अकलियतें भी नाखुश हैं, बहुत सी रियासतें नाखुश। अब मामले की हकीकत है, वाक़या क्या है, ये तो वक्त ही बताएगा
ठीक है, जी। ये
तो दोस्तों ये था video. पहले तो इनके जो स्टूडियो है वहाँ पे एसी नहीं है और मुझे लगता है कहीं कचरे का बड़ा सा ढेर है, उसके पास इनका चैनल का स्टूडियो है, क्योंकि बहुत सारी मक्खियाँ थी और ये मक्खियाँ मार रहे थे। वैसे भी इनको कोई काम नहीं है, मक्खियाँ मारते हैं। पहली बात जो ये जो बुढ़े साहब है ये बोल रहे थे कि सियाचिन में मतलब भारत ने इनका कुछ नहीं बिगाड़ा। सियाचिन की स्टोरी सबको पता है, शायद इस अंकल को भी पता हो, पता होगी, पर इनको पाकिस्तानी जो लोग हैं उनको बेवकूफ़ बनाना होता है, इसलिए टीवी पे आके ये बोलते हैं। सियाचिन पे कब्जा करने की पहली कोशिश Pakistan ने ही की थी, भारत ने उनको आ, भारत को पता चला कि वो ऐसा करने वाला है तो पहले भारत ने वहाँ जाके कब्जा कर लिया। रही बात चाइना की, तो ये बोलते हैं कि चाइना का डिफेंस बजट इतना बड़ा है, ये वो है, तो आप लोगों का तो आप लोगों का सिर्फ दस बिलियन का डिफेंस बजट है, दस या बारह ही बिलियन का है, तो वही बात हुई ना। तो और दूसरा इनका जो हमेशा बोलते रहते हैं कि दस करोड़ लोग फुटपाथ पे सोते हैं। Pakistan तो मुझे लगता है दुनिया में एक नंबर का अमीर मुल्क है, खुद के पास पैसा नहीं है, बस दूसरों की कमी निकाल निकालने का काम करते हैं। ये झारखंड में ये हो रहा है, फिर पंजाब में ये हो रहा है, इधर ये हो रहा है, यही करते रहते हैं ये लोग हमेशा। और सबसे आप हमेशा पाकिस्तानी मीडिया के लिए आप डिबेट देखो तो चीन की तारीफ करते नहीं थकते। अगर ये पूरी दुनिया में कई कोई आपको Pakistan के अलावा जो पीएम है उनका पंतप्रधान है, किसी भी देश का पंतप्रधान किसी देश का खास नाम लेके ऐसा नहीं बोलते हुए आपको दिखाई देगा कि इस देश के सिवा हमारी तरक्की नहीं हो सकती। पर इमरान खान ने खुले तौर पर कहा उस दिन, I think दस पंद्रह दिन ही हो गए इस चीज़ को, कि हमारा जो हम तरक्की चाइना के साथ मिलकर ही कर सकते हैं, और हमारा कोई फ्यूचर नहीं है। तो इनके साथ चाइना के सिवा कोई अदर कंट्री है ही नहीं। रही बात तुर्की है इनके साथ, पर तुर्की का एक अपना एजेंडा इस वजह से इनके साथ है क्योंकि इनके पास एटम बम है और तुर्की को कई देशों पे कब्जा करना है, उनको फिर से ऑटोमन एम्पायर खड़ा करना है अर्दोगन को। तो ये तो होने से रहा क्योंकि जो जिस कंट्री पे कब्जा करना चाहते वो भी कम नहीं है, शायद तुर्की टूट जाए और ये बस दूसरे पापा उन्होंने ढूंढे तुर्की <laughs> उनका भी हाल वैसा ना हो जाए। रही बात चाइना की, तो चाइना को तो मज़ा चखा दिया। जैसे चाइना मतलब एक होता है ना, कई लोग ऐसे होते हैं कि एक थप्पड़ मारो तो ऐसे बोलेंगे सामने से कि अगर दूसरा मारो तो देख ले फिर तेरी खैर नहीं, और दूसरा मारेगा तो फिर बोलेंगे कि अब तीसरा मार के दिखा। इस तरह का चाइना का उनका स्वभाव है, डराने की कोशिश करेंगे पर पहले हमेशा उनका जो एक फेक प्रोपोगंडा न्यूज़पेपर है ग्लोबल टाइम, तो वो बस फेंकने के लिए बनाया हुआ है उन्होंने। तो वहाँ पे ये हमेशा कहते थे कि इंडिया की आर्मी ऐसी है, इंडिया की आर्मी वैसी है, चाइना की आर्मी इतनी स्ट्रांग है, इंडिया टिक नहीं पाएगा, ये नहीं करेगा, उन्नीस सौ बासठ जैसा हाल हो जाएगा। तो अब जब इंडिया ने तीस मेन जगहों पे कब्जा कर लिया तो आपने क्या किया, चाइना ने क्या कर लिया? आप खुद उनके जो foreign sorry defence defence minister है वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आओ हमसे बात करो। राजनाथ सिंह मॉस्को में थे, उनसे दो या तीन बार रिक्वेस्ट करी, फिर बात हुई। तो जब इंडिया ने ब्लैक टॉप, हेलमेट टॉप और अहम जगहों पे कब्जा कर लिया, अब पाकिस्तान के पेट में भी दर्द हो रहा है। तो फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा वीडियो और आपके क्या विचार है इस वीडियो पे, मुझे बताओ कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।